आप भी मानते हैं कि जिन्दगी में हसना बहुत जरूरी है, बिल्कुल, 100% हसना बहुत जरूरी है जी, क्योंकि दुख तो यही भरा पड़ा है, जिस जिन्दगी में तो प्राब्लम होगी न, जिन्दगी है न जनाब, तकलीफ तो होगी ही, वरना मरने के बाद तो जलने तक का एसास नहीं होता है, दुनिया जिसे कहते हैं, जादू का खिलोना है, मिल गया सो मिट्टी है, नहीं मिला वो सोना है, इस देश का हर आदमी दूसरे के बारे में सब कुछ जानता है, यही उपलब्दी उसे चपरासी बनाती है, यही उसकी उपलब्दी उसे चपरासी बन अगर वो अपने बारे में जान जाए तो अमबेड़कर बन जाए अगर वो अपने बारे में जान जाए गांधी बन जाए अगर वो अपने बारे में जान जाए कलाम बन जाए जानते हैं, गाहें दूद देती है, yes, no? पर चक्कर क्या है, हमारे पुनाने प्राटन बड़े शारे बने हुए हैं, सिंपल सानियम है, तुम जीते, तो सबके रिष्टेदार, और तुम हारे, तो तुम निकम्मे, तुम बेकार, तुम यूजलेस, तुम चोर, और तुम्हें, दोनों चीजों के लिए ज़िया रहें पुए हैं, बेटा सबसे बड़ी चीज जो हमने खोई, वो है हमारा दोस्त, हमारा हीरो, हमारे आइडल, बिजनस दूप गया कोई बात नहीं, दोस्त अगर साथ होता, तो बिजनस फिर से खड़ा कर लेते हैं, लेकिन हर आदमी के साथ यही होता है, जब उनका दोस्त, उनका हीरो, उसका साथ छोड़ कर चला जाए, और अपनी मजबूरी का ठीकरा जो है, उसके सर पे पोले, तो इंसान टूट जाता है, कुछ करने की छमता तो छोड़िये, इच्चा ही नहीं रह जाती है फिरुए, कर्म ही पूजा है, कोई कर्म पूजा कब बनता है, कोई कर्म आस्था कब बनता है, कोई कर्म प्राथना कब बनता है, कोई कर्म इबादत कब बन जाता है, कि जब आप इबादत करते हो तो कर भी करते हो लेकिन इबादत में आप अपना सत्प्रस्द्य देते हो तो जब कोई काम किसे भी काम में आपने सत्प्रस्द्य दे दिया तो वह काम ही आपकी पूजा बन गई वह काम ही आपकी इबादत बन गई काम ही प्रास्थना बन देते मा जब रोटियां सेकती है ना तुस रेट रोटियों में वह अपना सब प्रसद्दे देती है इसलिए बेटे के लिए मा की हाथ की रोटिया अम्रिक हो अच्छा पैसे कौन देगा ऑनलाइन पढ़ाने के पैसे आजाएंगे जो वीडियो आइस पर व्यूज आएंगे इसके इसने आजाएंगे इस पर पैसे नहीं आएंगे जो बढ़ेंगे तब पैसे अब अलग अरे बार बार रिफिश करना बंद दरो तुम्हारे जिस कांट हो रहे हैं अरे करने दो ना अब जब व्यूज की भरोसी घर चल ला है तो लाने दो ना उसे अज़े अशे नहीं होता झाल